हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हो आप? मेरे हिसाब से मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। देखो, अगर दिल्ली होमगार्ड की तैयारी कर रहे हो या दिल्ली होमगार्ड का फॉर्म भरना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखने का, चाहे अन्य राज्य के हो चाहे दिल्ली के हो। बहुत सारे लोग भ्रमित है कि अन्य राज्य वाले इसमें फॉर्म भर सकते हैं नहीं भर सकते। वैसे हमने बहुत अच्छी अपडेट दे रखी है, फिर भी जिन लोगों को समझ में नहीं आया या जो लोग फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं वो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सारी चीजें मैं क्लियर करूंगा कि आप अन्य राज्य वाले अगर इसमें फॉर्म भरना है तो कैसे भर सकते हो और फॉर्म भरने का आपको फायदा क्या मिलेगा, आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, वो सारी परिचर्चा करेंगे। एक बात कुछ बच्चों को अभी तक पता है कि दिल्ली होमगार्ड की भर्ती आ गई है, मगर इसमें होगा क्या, जॉब कैसी होगी, ड्यूटी कितनी होगी, पेमेंट कितना मिलेगा, है क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, इन सारी चीजों का, कौन से डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो आपके साथ क्या होगा, बहुत सारी चीजें हैं, क्या क्या बदलाव कर दिया गया है इस बार, बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको कंप्लीट कर पाऊंगा। फिर कुछ के मन में ऐसे है कि फिजिकल में फेल हो गए तो क्या कोर्स खरीद लिया किन्होंने, जो वो क्या करें, तो इन सारी बातों का मापदंड मैं आपके सामने लेकर आया हूं दोस्तों। तो आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, क्योंकि होमगार्ड की भर्ती के लिए रामबाण सिद्ध होने वाली ये क्लास है। और हमारी यूट्यूब पर भी क्लास चल रही है, तो इस चैनल के माध्यम से आप यूट्यूब पर क्लासें भी पढ़ सकते हो। Home guard special GK, math और Reasoning तीनों सब्जेक्ट बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रहे हैं। अब ऐसा यहां थोड़ा सा देखना, बस फॉर्म लगा दो, नौकरी पक्की है। यानी फॉर्म भर दिया ना भाई साहब आपने, तो मैं कह रहा हूं हंड्रेड परसेंट आपकी नौकरी लगभग लग ही जाएगी। अगर किस्मत ही खराब हुई तो मैं कुछ कह नहीं सकता, मगर आपकी नौकरी बहुत अच्छी है, हो जाएगी। अगर आपके फिजिकल हो गए तो, अगर आपने फिजिकल कर लिए तो फिजिकल की जबरदस्त तैयारी करो। अभी फिजिकल की कोई डेट नहीं है, एग्जाम की कोई डेट नहीं है। भर्ती पूरी होने में लगभग तीन माह का समय लगेगा, पूरी प्रक्रिया में तीन माह का समय लगेगा, तो इसका भरपूर फायदा उठाइए। देखो क्या क्या हुआ है बदलाव, वो भी पहले दसवीं पास की हुआ करती थी, अब ये भर्ती कौन सी है भाई साहब, बारहवीं पास की है, बारहवीं पास की ये भर्ती है। फिर उसके अलावा चयन प्रक्रिया पर अपन आगे बात करेंगे। वेतन, वेतन भाई साहब इसमें लगभग चालीस हजार के आसपास आपको वेतन मिलेगा। शुरुआती जो वेतन मिलता है वो आपको मिलता है पच्चीस हजार प्लस, पच्चीस हजार प्लस वेतन मिलता है। फिर धीरे धीरे इस वेतन में आपको बढ़ोतरी भी होगी, लगभग चालीस हजार के करीब आपको वेतन मिलने वाला है। एज पहले साठ वर्ष हुआ करती थी, मगर मेरे दोस्तों अब अट्ठारह से कितनी है, पैंतालीस। अब अट्ठारह से पैंतालीस की उम्र मांगी जा रही है कि अट्ठारह वर्ष से पैंतालीस वर्ष के मध्य में कोई भी स्त्री पुरुष है वो फॉर्म भर सकता है। प्लस कैटेगरी वाइज आपको छूट हो रहा है, जैसे ओ बी सी को तीन वर्ष की छूट है, एस सी एस टी को पांच वर्ष की छूट है, कोई पूर्व होमगार्ड है उसको अलग छूट है। ये है। फिजिकल में क्या क्या होगा ये भी आपकी प्रॉब्लम है। आवेदन शुरू हो गए हैं मेरे दोस्तों, ये आप सभी को पता है, चौबीस जनवरी से भरे जा रहे हैं। आज भाई साहब फरवरी माह की छह तारीख है, तो तेरह फरवरी तक भरे जाएंगे। तो बहुत कम समय बचा है, तेरह फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। तो अब जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा वो फॉर्म कैसे भरेंगे, किस प्रकार से फॉर्म भर सकते हैं, वो भी जो प्रोफाइल क्या होगी, ऐसी बहुत सारी चीजें, बहुत सारे मन में आपके डाउट थे, उन सब डाउटों को कंप्लीट करने के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूं। ठीक है, सबसे पहले मैं भर्ती पर ले चलता हूं आपको। देखो, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार, यानी पहली बात तो ये राज्य सरकार दिल्ली सरकार की भर्ती है, केंद्र का इसमें कोई लेना देना नहीं है। गृह रक्षक महानिदेशक यानी police विभाग के द्वारा, जो Delhi police विभाग है उसके द्वारा भर्ती की मांग होती है। ये दिल्ली जो होमगार्ड होते हैं ना, ये Delhi police के सहायक होते हैं, ये Delhi police के सहायक होते हैं। इनकी सहायता के लिए दिल्ली के होमगार्डों की नियुक्ति की जाती है। एक तरह police की नौकरी है, बस इन्हें होमगार्ड कहा जाता है। ये अस्थायी तौर पर होता है। इनका कार्यकाल लगभग पांच साल का होता है। पांच साल के बाद इन्हें रिन्यू कर लिया जाता है, फिर रिन्यू कर लिया जाता है। नौकरी लंबी चलती है। कुछ लोगों के मन में डाउट होती है कि साहब तीन साल की नौकरी है, चार साल की नौकरी है, पांच साल की। ऐसा कुछ नहीं, आप पांच साल काम करोगे, इसके बाद आपको बोनस अंक मिलने लग जाएंगे और आप परमानेंट ही इस नौकरी में रह जाओगे। तो आप परमानेंट की तरह ही रहेगी, क्योंकि पांच तीन साल या पांच साल नौकरी करने के बाद आपको बोनस अंक मिलते हैं पंद्रह नंबर का। वो बोनस अंक वो बोनस अंक आपका सिलेक्शन करवा ही देते हैं। ठीक है, देखो आपके जो आवेदन है वो चौबीस जनवरी से चालू हो गए थे। कब से चालू हो गए थे? चौबीस जनवरी से। चौबीस जनवरी से आपके आवेदन चालू हो गए थे और ये तेरह फरवरी तक चालू रहेंगे। आज है भाई साहब छह फरवरी, आज है छह फरवरी, यानी आपके पास मात्र सात दिन है और सात दिन में आप कैसे फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म बहुत कम भरे, अभी तक की जहां सूचना है लगभग एक लाख फॉर्म, एक लाख के करीब फॉर्म भरे हैं, लगभग एक लाख के करीब ही फॉर्म भरे अभी तक। तो आपको बहुत बेहतरीन मौका है, आप फॉर्म भर दीजिए और आप फॉर्म भर दीजिए। अनुमानित दो से ढाई लाख, दो से या तीन, मान लो दो से तीन लाख फॉर्म भरे जाने हैं, मगर इन लोगों से फिजिकल नहीं होंगे। मैं आपको बता दूं, Delhi police में छियासी हजार लोगों को फिजिकल के लिए पास किया गया था, जिनकी उम्र होती है अठारह से पच्चीस और उनकी उम्र भी तीस होती थी, मगर उनसे ही जो छह मिनट के टाइम में है ना, मात्र छियासी हजार में से छियासी हजार में से मात्र आठ हजार छह सौ लोगों ने, छियासी सौ छियासी सौ लोगों ने ही क्या है फिजिकल पास किया था। तो फिजिकल बहुत टफ है, छह मिनट का टाइम है, तो फिजिकल की बहुत अच्छे से तैयारी करें आप। देखो ये किस एक्ट के तहत भर्ती की जा रही है, इसका तो अपने को ज्यादा कोई मतलब नहीं है, है? पदों की संख्या आप सभी को पता है मेरे साथियों, दस हजार दो सौ पिचासी, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपके पदों की संख्या कितनी है? दस हजार दो सौ पिचासी। होमगार्ड स्वयं सेवक के तीन साल की अवधि के लिए नामांकित किया जाता है, तब जिन्हें दो साल तक बढ़ाया जा सकता है। यानी मैं कह रहा हूं आपकी सर्विस कितने साल की होती है? पांच साल की होती है। पहली पहली जो कंफ्यूजन है आपकी दूर हो गई होगी कि इसकी जो आपकी नौकरी की अवधि होती है वो पांच साल की होती है। इसके बाद भी आपसे भरवा लिया जाता है, इसके बाद भी आप में थोड़ा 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 आपको ये क्रम से जो आरक्षण पद्धति है जिसमें अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग को जो देखे, अनुसूचित जनजाति को पंद्रह परसेंट आरक्षण है, अनुसूचित जनजाति को साढ़े सात परसेंट आरक्षण है, ओ बी सी पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस परसेंट आरक्षण है, आरक्षण है श्रेणी में रखा गया है। और एक तिहाई महिलाओं के लिए, यानी दस हजार दो सौ पिचासी में से भाई साहब तीसरा हिस्सा किसका है? महिलाओं का है, महिलाओं का है। तो आप मान लो तैतीस सौ चौतीस सौ के करीब, चौतीस सौ पद, चौतीस सौ पद लगभग महिलाओं के लिए है। ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है, आप देख सकते हो लगभग चौतीस सौ पद तो अकेली महिलाओं के लिए है, बाकी जो छियासठ सौ के करीब पद बच गए वो पुरुषों के लिए है, बाकी छियासठ सौ अड़सठ सौ बच गए वो पुरुषों के लिए है। तो ये आप ध्यान में दे लेना, चौतीस सौ पद महिलाओं के लिए है। तो जो भी महिलाएं इस वीडियो को देख रही है भाई साहब, फॉर्म भर देना, फिजिकल पास कर देना, नौकरी सौ प्रतिशत लगेगी, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। रिक्तियां भूतपूर्व सैनिकों के लिए, जो भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए दस परसेंट आरक्षण है। भूतपूर्व सैनिकों के लिए दस परसेंट आरक्षण का मतलब हजार पद, हजार पद है ना भूतपूर्व सैनिकों के हैं, है पूर्व उपलब्ध न होने पर सामान्य उम्मीदवार, अगर भूतपूर्व सैनिकों से पूर्ति नहीं होती है तो सामान्य उम्मीदवारों को इसमें जोड़ लिया जाएगा, यह भी इसमें कहा गया है। भूतपूर्व सैनिक का एक ऐसा व्यक्ति जिसने भारतीय संघ नियमित सेना, नौसेना, वायुसेना, भूतपूर्व सैनिक कौन से होते हैं उनको यहां पर दिया गया। अब इसके अलावा मैं थोड़ा सा और आगे आपको लेकर चलूं, जो अपनी पूरी डिटेल बताऊंगा बेटा बहुत अच्छे से, जीरो लेवल से कोई भी पर्सन आपके दिमाग में नहीं रहेगा, चाहे भूतपूर्व सैनिक हो, चाहे महिला हो, चाहे और कोई हो, ठीक है। जो अपनी पेंशन अर्जित करने के बाद ऐसी सेवा में सेवानिवृत्त हुआ है जिससे सैन्य ये अपने ज्यादा काम की नहीं है, पेंशन धारक पारक कोई भी हो, सब इस फॉर्म को भरे सकते हैं, ठीक है भाई साहब। अब देखो पात्रता मापदंड कौन कौन सी है, फॉर्म कौन कौन भर सकता है, अन्य राज्य वाले कैसे फॉर्म भरेंगे, ये मेरी प्रक्रिया यहां से शुरू होती है। तो इस बात को थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करना। भारत का नागरिक और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का निवासी क्या होना चाहिए भाई साहब? दिल्ली का तो निवासी होना चाहिए, दिल्ली का तो क्या होना चाहिए? निवासी होना चाहिए, और भारत का क्या होना चाहिए? नागरिक होना चाहिए। मगर अन्य राज्य वालों के लिए भी मैं बात करूंगा, पहले थोड़ा बता, उम्मीदवार के पास निम्नलिखित में से कोई भी एक दस्तावेज हो, इनमें से कोई भी एक दस्तावेज होना चाहिए, एक यानी कोई भी मान्य पासपोर्ट, दिल्ली के एड्रेस से जो किस जिसके पास पासपोर्ट है ना, वो इस फॉर्म को भर सकता है। दिल्ली का कोई वोटर आईडी है किसी के पास, दिल्ली की वोटर आईडी है, वो भी इस फॉर्म को भर सकता है, वो दिल्ली का निवासी माना जाएगा। वर्तमान और वैध राशन कार्ड, अगर दिल्ली का वैध राशन कार्ड है जिसमें आपके पास आपके राशन कार्ड में फोटो लगी हुई है, वो राशन कार्ड मान्य किया जाएगा। जिन राशन कार्डों में फोटो नहीं है तो कोई भी अलग पहचान पत्र जो फोटो वाला उसके साथ आप लगा सकते हो। इस जगह आधार कार्ड भी काम कर जाएगा। इस जगह क्या है, फोटो का आधार आधार कार्ड आपका निवास प्रमाण पत्र का नहीं है, केवल आपका पहचान का है कि आपकी पहचान की जाएगी, उसे एक आइडेंटिटी नहीं माना जाएगा। परंतु क्या है, राशन कार्ड है, राशन कार्ड में आपके पास फोटो नहीं है तो वो आधार कार्ड को संलग्न कर सकते हो, ठीक है, प्रमाणित। अच्छा, परिवहन विभाग जी एन सी टी दिल्ली द्वारा जारी ड्राइविंग लाइसेंस, दिल्ली के द्वारा कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस है वो आप लगा सकते हो कि दिल्ली के द्वारा कोई जारी किया गया है तो दिल्ली के जारी किया गया है तो इनमें से आपको मतलब दिल्ली का कोई एड्रेस आपके पास है तो वो भी भर सकता है। दिल्ली में आवासीय पते के साथ है फोटोयुक्त सार्वजनिक क्षेत्र के Bank खाते में विविध सत्यापित पासबुक। अब क्या है, दिल्ली का पता हो, यहां ध्यान देना बेटा, एड्रेस कहां का हो, दिल्ली का, दिल्ली का एड्रेस हो और उस एड्रेस से आपको क्या है, Bank में खाता हो, Bank में क्या हो, खाता हो, Bank खाता हो। तो अब इस प्रोसेस को थोड़ा सा समझना, आप है ना रूम एग्रीमेंट बनवाना, रूम एग्रीमेंट, रूम एग्रीमेंट और उसके साथ बिजली का बिल आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, बिजली के बिल है। इसके साथ आप जोड़ देना भाई साहब आधार कार्ड, आधार कार्ड, और इनसे मिलकर इनसे मिलकर दिल्ली के सरकारी Bank में, सरकारी Bank में क्या खुलवा ले, खाता, खाता सरकारी Bank में खाता खुलवाते, आवासीय पते के साथ फोटोयुक्त Bank खाता हो जाएगा। तो इससे आप फॉर्म भर सकते हो। तो रूम एग्रीमेंट बनवाओ, रूम एग्रीमेंट से आप खाता खुलवाओ और खाता खुलवाकर उस खाते के नंबर से आप इस फॉर्म को भरे सकते हो, ठीक है। खाता सरकारी Bank में ही खुलना चाहिए। अब ऐसा मैं आपको बता दूं, कुछ Bank वाले मना कर देते हैं, कुछ जो ब्रांच है वो मना कर देती है कि हम रूम एग्रीमेंट से खाता नहीं खोल के देंगे, कुछ Bank वाले खोल देते हैं। तो ये कोई जो हमारी जवाबदारी नहीं है, मगर मैं बता दूं कुछ Bank वाले खोल भी देते हैं, कुछ वाले नहीं भी खोलते। तो आप सरकारी Bank से आपको खाता, जो एस बी आई के रिजर्व Bank के अधीन जो Bank होते हैं ना वो सरकारी Bank कहलाते हैं, कहने का मतलब। तो उनसे आप खाता खुलवा लें, खाता खुलवाकर आप जैसे कुछ खोल देंगे कुछ नहीं खोलेंगे तो आप दूसरी जगह ट्राई कर लेना, लगभग खोल ही देंगे।
राजस्व विभाग जी एन सी टी के समक्ष अधिकृत सरकारी प्राधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र है, यानी आपको नोटरी के द्वारा कोई प्रमाण पत्र है या आपका भूखंड है वहां पर कोई मकान है आपका, ऐसी स्थिति में भी आपका सत्यापित प्रमाण पत्र जो अधिकारियों के द्वारा, जैसे ग्राम सेवक PATWARI लिए नहीं होते क्या, तो वहां तहसीलदार हुआ, कलेक्टर हुआ है, या कोई ऐसा समक्ष अधिकारी हुआ है, आर एस हुआ, I S हुआ, सॉरी I S हुआ कोई है, तो उनके द्वारा कोई प्रमाणित है तो भी आपका काम हो सकता है। आपकी उम्र चालीस से, आपकी उम्र है बीस वर्ष से लेकर पैंतालीस वर्ष तक, न्यूनतम उम्र बीस वर्ष होनी चाहिए, अधिकतम पैंतालीस कैटेगरी वाइज आपको छूट होनी होती है। यानी ये, ये देख लो उन्नीस सौ उन्यासी एक एक दो उन्नीस सौ उन्यासी से एक एक दो हजार चार के बाद नहीं हो, इससे पूर्व भूतपूर्व सैनिकों के लिए चौवन वर्ष रखी गई है। तो ये आपकी डेट ऑफ बर्थ का इस मापदंड होना चाहिए। यानी आपको मैं ये सीधे शब्दों में कहूं, उन्नीस सौ उन्यासी से क्या है दो हजार चार के बीच जिसका जन्म हुआ है वह व्यक्ति इस फॉर्म को भर सकता है, जबकि भूतपूर्व सैनिकों को और भी छूट है, चार वर्ष चौवन वर्ष की उम्र तक वो भर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता आपके पास बारहवीं होनी चाहिए, परंतु कोई भूतपूर्व सैनिक है, भूतपूर्व सैनिक सी I S F कर्मियों के लिए है दसवीं पास ही, यानी भूतपूर्व सैनिक है वो दसवीं पास भी भरे सकता है। ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना। आपकी हाइट है ना, जो पुरुषों की न्यूनतम हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि महिलाओं की एक सौ बावन सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए। तो हाइट का ज्यादा इशू आपके यहां पर नहीं होगा। आप देखो बेटा, थोड़ी हर चीज को देखने का प्रयास किया करो, हर चीज को थोड़ा थोड़ा अच्छे से देखने का प्रयास किया करो कि सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ आए। ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूं क्योंकि बहुत लोगों के डाउट है कि गुरुजी ये नहीं समझ में आया, वो समझ में नहीं आया, वो नहीं समझ में आया। वो अभी आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो फॉर्म तो भर जाएगा आपका, मगर फाइनल डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा उस समय ही आपके डॉक्यूमेंट्सों की जांच होगी। फॉर्म भरने के बाद आपके डॉक्यूमेंट्सों की कोई जांच नहीं होगी, आपको फिजिकल का कॉल हो जाएगा, फिजिकल पास हो गए तो आपका एग्जाम का कॉल हो जाएगा, एग्जाम का हो गया तो आपका मेडिकल का कॉल हो जाएगा और फिर आपकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगी। उस समय ये जांचें सही पाई जानी चाहिए। इससे पहले की प्रक्रिया में आप आराम से भाग लेकर आगे जा सकते हो। उम्मीदवारों के पास केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के निवासी के प्रमाण पत्र, शिक्षा, आयु, आरक्षण, बोनस अंक संबंधित प्रमाण पत्र दस्तावेज होने चाहिए। लिखित परीक्षा के बाद दस्तावेज सत्यापन के दौरान प्रस्तुत किया जाना आवश्यक है और इन्हें नामांकन हेतु विज्ञापन के प्रकाशन की तारीख से पहले का जारी होना चाहिए। ये सारे के सारे क्या होने चाहिए, विज्ञापन प्रकाशन के पहले का होना चाहिए, यानी विज्ञापित जब प्रकाशन हुआ था बाईस जनवरी से पहले का मान के चलो जो भी है। तो अब नोटरी करवाओ तो भाई साहब आपकी डेट की होगी, तो इससे फायदा आपको यह होगा कि आगे अगर होमगार्ड की भर्ती आएगी उसके लिए आप योग्य हो जाओगे।
अगर इस भर्ती में भी आपको निकाल दिया जाता है किसी कारणवश, तो डॉक्यूमेंट्स मैं कह रहा हूं बनवा लेना जिनको भी बनवाना है, क्योंकि आगे एक होम होमगार्ड की और भर्ती आने वाली है, उसके लिए आप योग्य हो जाओगे। आपको पता तो चल ही गया भाई कौन कौन से लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो अब भाई साहब अगर इस भर्ती में आपका फाइनल में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में रोक देते हैं कि आपका तो इस स्थिति के बाद का है, तो आगे आने वाली भर्ती के लिए आपको उसका बहुत बड़ा बेनिफिट मिल जाएगा, आपका सीधा ही सिलेक्शन होने की उम्मीद हो जाएगी। केवल वे उम्मीदवार शारीरिक मापतोल दक्षता पी टी सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी, सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी, आयु वर्ग होगी भाई तीस वर्ष से कम आयु के हैं जो पुरुष है उनको छह मिनट का टाइम मिलेगा, महिलाओं को सात मिनट का टाइम मिलेगा। सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी, यह भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। लिखित परीक्षा में उपस्थित हो सकते हैं, चयन योग्यता के अनुसार किया जाएगा। लिखित परीक्षा के अंकों अंकों में जहां भी लागू हो बोनस अंक जोड़कर अंतिम रूप दिया जाएगा। चयनित अभ्यर्थियों को मेडिकल परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी और police क्लियरिफिकेशन प्रमाण पत्र जमा करवाना होगा, जिसे दिल्ली की वेबसाइट से प्राप्त किया जा सकता है। विस्तृत निर्देश नामांकन पोर्टल के आपका जो मेडिकल होगा आपको स्वयं को करवाना पड़ेगा। आप स्वयं किसी भी एम बी बी एस स्तर के डॉक्टर से अपना मेडिकल जांच करवाकर वहां पर एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को भरवाकर जमा करवा सकते हो। इसमें ज्यादा दो राय नहीं है। ये पोर्टल है, ये वेबसाइट है, ठीक है। अब आगे देखो नामांकन की विधियां। अब देखो क्या है नामांकन की विधि, दो चरणों में पात्र आवेदक के प्रदर्शन के आधार पर किया जाएगा। पहली आपकी शारीरिक दक्षता होगी यानी दौड़ होगी, उसके बाद क्या है क्षमता परीक्षण होगा यानी आपका एग्जाम होगा, पी टी एग्जाम जो भी हो गया, शारीरिक मापतोल, ऊंचाई आपकी बता दी है मैंने एक सौ, ये उम्मीदवार दौड़, तो ये इसके आयु के वर्ग के अनुसार। अब देखो यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना, ये मैंने अलग से चार्ट बना दिया आपके लिए कि अगर तीस वर्ष तक की आयु है आपकी तो आपको सोलह सौ मीटर की दौड़ पूरी करनी है भाई साहब छह मिनट में, ये पुरुषों के लिए है। अगर तीस से चालीस वर्ष की उम्र है सोलह सौ मीटर की दौड़ करनी है आपको सात मिनट में करनी है भाई साहब। चालीस से पैंतालीस वर्ष के बीच की उम्र है तो सोलह सौ मीटर की दौड़ आठ मिनट में करनी है। जबकि पैंतालीस वर्ष से अधिक आयु वाले और भूतपूर्व सैनिकों के सोलह सौ मीटर की दौड़ दस मिनट में पूरी करनी है। ये पुरुषों के लिए है। महिलाओं के लिए देखा जाए तो तीस वर्ष तक की आयु वाली महिला सोलह सौ मीटर की दौड़ आठ मिनट में कंप्लीट करनी चाहिए। चालीस से तीस से चालीस वर्ष वाली है सोलह सौ मीटर की दौड़ नौ मिनट में करनी चाहिए और चालीस से पैंतालीस के बीच वाली सोलह सौ मीटर की दौड़ दस मिनट में करनी चाहिए और पैंतालीस वर्ष से अधिक आयु वाली और भूतपूर्व सैनिक सोलह सौ मीटर की दौड़ बारह मिनट में करनी चाहिए। ये महिलाओं के लिए है। ये किन के लिए भाई साहब? महिलाओं के लिए है। अब देखो लिखित परीक्षा, अब देखो लिखित परीक्षा का क्या मापदंड है वो भी मैं आपको समझा देता हूं। लिखित परीक्षा अब ज्यादा वो नहीं है, और बात करूंगा मैं बहुत सारी आपसे, मगर थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करना मेरी बातों को। देखो अब लिखित परीक्षा क्या है, अस्सी नंबर का पेपर होगा। पेपर कितने नंबर का होगा, अस्सी नंबर का होगा, और आपको डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। डेढ़ घंटे का टाइम, डेढ़ घंटे का, डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा, डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा यानी नब्बे मिनट का टाइम मिलेगा। अस्सी प्रश्न आएंगे। अस्सी प्रश्नों में देखो आपके gk का और जीएस का, gk और जीएस का पोर्शन है, ये आपका लगभग चालीस अंक का होगा। फिर आपका मैथ वाला पोर्शन है वो बीस अंक का होगा, और Reasoning वाला पोर्शन है वो बीस अंक का होगा। ये आपका मापदंड होगा। इसमें दिल्ली का gk भी शामिल है। दिल्ली का gk बहुत महत्वपूर्ण है। इस उस इस दिल्ली के gk की क्लासें हमारे ऐप पर आपको उपलब्ध रहेगी, प्लस यूट्यूब पर भी हमारी क्लासें चालू है, वहां से भी आप देख सकते हो। देखो गणित आ गई, सामान्य विज्ञान आ गई, तर्क शक्ति आ गई, ये तीन मोटे सब्जेक्ट आ गए। फिर दिल्ली का इतिहास, संस्कृति और स्थलाकृति दिल्ली की, ठीक है, भारत का संविधान, प्राचीन भारतीय इतिहास और संस्कृति, भूगोल और सामान्य ज्ञान और करंट gk. प्रश्न पत्र दो भाषाओं में होगा, अंग्रेजी में भी होगा और भाई साहब hindi में भी होगा, अंग्रेजी और hindi दोनों में होगा। यदि उत्तीर्ण करने के बाद भूतपूर्व सैनिक सीबीआई कर्मियों की संख्या के कुल, अगर आपके जो फिजिकल में दस गुना से ज्यादा पास नहीं हुआ, यानी आपके पता दस प्रतिशत से कम रहती है, तो उसको कोई लिखित परीक्षा नहीं ली जाएगी। सुन लेना, यदि पीईटी उत्तीर्ण करने के बाद भूतपूर्व सैनिक, भूतपूर्व सीआईएसएफ कर्मियों की संख्या कुल रिक्तियों की दस परसेंट से कम रहती है, यानी हजार से भूतपूर्व सैनिक हजार से कम दौड़ में, दौड़ में क्या होता है, पास होते हैं, ये दौड़ दौड़ में पास होते हैं, हजार से कम होते हैं, तो फिर इनकी एग्जाम नहीं होगी, इनकी एग्जाम नहीं होगी। यदि पीईटी उत्तीर्ण करने के बाद भूतपूर्व सैनिक, भूतपूर्व सीआईएसएफ कर्मियों की संख्या कुल, ये उन्हीं के लिए है, उनके लिए कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी और बाकी के लिए भाई साहब होगी, ठीक है। बोनस का मापदंड भी इन्होंने बता रखा है, तो बोनस के मापदंड का तो हमने पहले भी काफी वीडियो बना दिए हैं। अब भी आपको पता होगा कि आपके एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है तो आपको पांच अंक मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट है तो तीन अंक मिलेंगे और ए सर्टिफिकेट है तो दो अंक मिलेंगे। एनसीसी के बोनस अंक है, हैं? बोनस अंक के रूप में अधिकतम सोलह अंक निम्नलिखित विवरण के अनुसार दिए जाएंगे। सोलह अंक ही बता रहा है इसके अधिकतम, यानी बोनस अंक कितने मिल सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा सोलह, ठीक है। इसके बीच में थोड़ी सी एक चीज आ गई है, वो मैं आपको बता देता हूं। तीन सौ निन्यानवे रुपए का हमने कोर्स लॉन्च कर रखा है, वर्दी बैच हमारा। गूगल प्ले स्टोर पर जाकर by study ऐप को डाउनलोड कर लें, बेहतरीन तैयारी के लिए ऐप डाउनलोड करें, डेमो क्लासें डाल रखी है वो देख सकते हैं। इसके अलावा आप नोट्स की पीडीएफ, नोट्स की पीडीएफ चाहते हो तो एक सौ उनचास रुपए की मिल जाएगी। और अगर आप दस टेस्ट पेपर दस टेस्ट पेपर चाहते हो तो ये उनचास रुपए के मिल जाएंगे। ये सारी चीजें आपको ऐप में उपलब्ध रहेगी और ये कोर्स तीन सौ निन्यानवे वाला लेते हो, इसमें सारी चीजें इंक्लूड रहेगी।
है। और आपका कोर्स आपकी एग्जाम तक जारी रहेगा, live और रिकॉर्डेड क्लासें रहेगी, पी डी एफ भी रहेगी, आपको टेस्ट सीरीज भी रहेगी, टॉप मोस्ट फैकल्टी भी आपको पढ़ा रही है, ये भी आप ध्यान दे लेना भाई साहब। और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब देखो होमगार्ड के रूप में अनुभव के लिए अगर दो वर्ष का अनुभव है तो तीन अंक मिलेंगे, दो से तीन वर्ष के बीच का है तो चार अंक मिलेंगे, तीन वर्ष से पांच वर्ष के बीच में है तो छह का मिलेगा, और पांच वर्ष से अधिक का है तो आपको आठ अंक बोनस अंक के रूप में भी मिलेंगे। और नागरिक सुरक्षा के अनुभव के लिए आपको देखो क्या मिलेंगे, दो वर्ष का अनुभव है तो दो अंक, तीन वर्ष का अनुभव है दो से तीन के बीच का है तो तीन अंक, तीन से पांच के बीच का तो पांच अंक, और पांच वर्ष से अधिक का अनुभव है तो छह अंक बोनस अंक मिलेंगे। ये आपके फाइनल मेरिट में जुड़ेंगे भाई साहब, ये किसमें जुड़ेंगे? फाइनल मेरिट में जुड़ेंगे। सीटी दिल्ली का न्यूनतम तीन अंक है, ये जो आपको है दस्तावेज और बोनस अंक है। देखो बी बी कॉलम क्या है, पहले ऊपर वाली लाइन को पूरा बता देता हूं। सी टी आई दिल्ली के पा, पार्ट टाइम इंस्ट्रक्टर कोर्स या न्यूनतम दो सिविल डिफेंस एडवांस कोर्स या N C N N C D C Nagpur C T I Bangalore से किसी एक कोर्स का प्रमाण पत्र है तो उसके तीन अंक में मिलेंगे, ये भी है, ठीक है। केवल पी टी उत्तीर्ण करने वाले उम्मीदवार पहले लिखित परीक्षा में शामिल होंगे और केवल वे उम्मीदवार लिखित परीक्षा में बोनस अंक की मेरिट सूची में शामिल होंगे। यानी ये बोनस अंक है ना, ये आपके कब शामिल होंगे? फाइनल मेरिट में शामिल होंगे। पहले एग्जाम की कट ऑफ जाएगी, उसके बाद आपके फाइनल सिलेक्शन के टाइम में ये बोनस अंक काम में आएंगे। इससे पहले तो आपको एग्जाम पास करना ही पड़ेगा। अन्य दस्तावेज सत्यापन, दस्तावेज और बोनस अंक का सत्यापन, यानी आप एग्जाम की मेरिट जाएगी उसके बाद आपको बोनस अंक मिलेंगे, न कि आपके बोनस अंक प्लस अंकों से मेरिट बनेगी, नहीं। पहले आपका एग्जाम की मेरिट जाएगी, एग्जाम की मेरिट से आपको दस्तावेज जांच में बुलाएंगे, वहां अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो ही आपको बोनस अंक मिलेगा, ऐसा नहीं कि पहले ही मिल जाएगा। ये अनुसूचित जाति जनजाति के प्रमाण पत्र ये आपके पास होने चाहिए, फाइनल मेरिट के समय मांगेंगे। फाइनल देखो फाइनल के समय जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास प्रमाण पत्र है, ओ बी सी प्रमाण पत्र है, ये सारे जो विधवा तलाकशुदा है वो बोनस अंक। देखो इसमें नामांकन के लिए अंतिम मेरिट सूची लिखित परीक्षा से प्राप्त कुल अंक प्लस सत्यापित बोनस अंक, यानी ये फाइनल मेरिट बनेगी ना, वो बोनस अंकों के साथ बनेगी। ऐसा नहीं कि भाई मैं तो होम गार्ड हूं एग्जाम पास करके ही नहीं गया, आपको एग्जाम पास करना पड़ेगा, इसके लिए आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, ठीक है। अब आगे ये सारी चीजें आपके दिशा निर्देशों में हैं। लिखित परीक्षा बेहतर अंक पाने वाले उम्मीदवारों को प्राथमिकता दी जाएगी, ये भी इसमें बताया गया है, बहुत अच्छी है। और ये सारी सारी जो भी जैसे बोनस मिल रहा है, ये मैंने सारी चीजें आपको समझा दी है, इनमें आपको कोई राय नहीं आनी चाहिए। ये फॉर्म की डेट है, ये आपको मैंने बताया ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, तो आप ई मित्र पर जाएंगे तो आराम से वो कर देगा, कोई दिक्कतें नहीं आएगी इसमें। तो ये जो भी है फोटो, आप जो फोटो लगाओ ना, फोटो ध्यान देना भाई, जो फोटो लगेगी आपकी फोटो, उसके पीछे हल्का रंग होना चाहिए, हल्का गहरा रंग होना चाहिए, ये भी थोड़ा ध्यान रखें, फोटो के पीछे हल्का गहरा रंग होना चाहिए। तो भाई साहब वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कर देना, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जय हिंद, जय भारत।